नमस्कार, Aadya mom vlog में आपका स्वागत है। चलिए आज हम BesankiMithai बनाएँगे, जो मुँह में डालती एकदम घुल जाएगी। देखिए मैंने क्या क्या सामग्री ले लिया है बनाने के लिए। चीनी लिया है मैंने, मावा लिया है, बेसन लिया है और ड्राई फ्रूट्स काट के रख लिया है। एक बात का आप ध्यान रखना, जितना मावा होगा उससे उसके आधा ही बेसन लेना है हमें। और मैंने गैस पे चढ़ा दिया है फ्राई पैन को, उसमें थोड़ा सा घी डाला है। उस घी में बेसन को हम भूनेंगे, मध्यम आंच पे उसको भूनेंगे। मध्यम आंच पे ही भूनेंगे तो सही रहेगा। तेज़ आंच पे भूनने के बाद फिर बेसन पहले ही जल जाता है और अच्छे से भुनता नहीं है। इस बात का बहुत ध्यान रखना है। और देखिए हमारा बेसन भून रहा है, बिल्कुल धीमी आंच पे चलाते हुए भूनेंगे उसको। जब बेसन भुन जाएगा तो उसमें से अच्छी सी खुशबू आने लगेगी। उसके बाद उसमें मावा डालेंगे और मावा को डाल कर उसको चलाएँगे थोड़ी देर तक। उसके बाद उसमें चीनी भी ऐड कर देंगे। मावा, बेसन और चीनी तीनों को साथ में मिला के अच्छे से चलाएँगे ताकि उसका एक अच्छा सा घोल बन जाए। और आँच को धीमी ही रखेंगे। तेज़ आँच करने के बाद फिर वो नीचे से तली में लगने लगेगा, फिर उसके बाद मिठाई अच्छी नहीं बनेगी। इस बात का ध्यान रखना है कि आँच हमेशा कम रहे। मध्यम आंच पे इसको आराम से पकाएंगे। देखिए कैसे पक रहा है धीरे धीरे, और अच्छे से चलाते हुए पकाएंगे ताकि चीनी अच्छे से मतलब घुल जाए एकदम से। देखिए अब पैन को छोड़ने लगा है तली से। कितना सुनहरा सा कलर आया है, प्यारा सा एकदम। चलाते रहेंगे चलाते रहेंगे। और इसको गार्निश करने के लिए ऊपर से मैंने ड्राई फ्रूट्स काट लिया है, जो मैंने आपको पहले ही दिखा दिया है। बादाम है और काजू है, आपके पास पिस्ता भी होगा तो वो भी डाल सकते हैं आप। इसमें आप नारियल का बुरादा भी डालना चाहेंगे तो डाल सकते हैं, लेकिन मैंने नहीं डाला है। और देखिए अच्छे से भुन के तैयार हो रहा है एकदम।
बहुत ही अच्छी बनती है मिठाई इसकी। बहुत टेस्टी लगती है खाने में। अब उसको मैंने गैस बंद करके नीचे उतार दिया और नीचे उतार कर इसको अच्छे से खूब चलाएँगे। अच्छे से चलाते हुए जब मिल जाएगा, उसके बाद से मैंने एक प्लेट ले लिया है, उसमें घी लगा के फिर उसको उसी में निकालेंगे। जमने के लिए इसको तैयार करेंगे इसमें और अच्छे से इसको फैला लेंगे। फैलाने के बाद इसको चारों तरफ़ से अच्छे से हिला देंगे ताकि ये मतलब चारों तरफ़ से बराबर बराबर हो जाए। उसके बाद इसको गार्निश करने के लिए ऊपर से मैंने ड्राई फ्रूट्स डाल दिया है। ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद उसको हल्का सा चम्मच से दबा देंगे। इसके बाद इसको मैंने आधे घंटे के लिए रख दिया है जमने के लिए। वो देखिए ये तैयार हो गया है और इसको चाकू से काट लेंगे। देखने से कितना प्यारा कलर लग रहा है। देखिए मैंने काट लिया है इसको। अब इसको अलग प्लेट में निकाल के रखेंगे। एक एक करके निकालेंगे। देखिए कैसे निकल रहा है आसानी से एकदम। बिल्कुल भी दिक्कत नहीं हो रही है। बहुत ही टेस्टी बनता है, आप लोग भी बनाइए और देखिए कैसा लग रहा है ये। देखिए, ऐसा लग रहा है अभी उठा के खा लें इसको। बहुत ही टेस्टी है, आप लोग भी बनाइए, खाइए। चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। नमस्कार।